मेडिकल काउंसलिंग कमेटी MCC ने नेशनल एलिजिबिलिटी इंट्रेंस टेस्ट अंडर ग्रेजुएट नीट यूजी 2017 एड्मीशन के लिए आल इंडिया कोटा काउंसलिंग के पहले राउंड की लिस्ट जारी कर दी है रिजल्ट MCC की अधिकारिक वेफसाइट mcc.nic.in पर देखा जा सकता है आल इंडिया कोटा काउंसलिंग 15 फिस्टी सीटों के लिए हुई थी जिन उम्मीदवारों का नाम पहली एलाट्मेंट लिस्ट में आ गया है उन्हें दिये गए मेडिकल और डेंटल कालेज में 16 जुलाई से 22 जुलाई तक एड्मीशन लेना होगा आप अधिकारिक वेबसाइट MCC की विजिट कर सकते हैं that is www.mcc.nic.in और जब ये वेबसाइट खुल जाये तब आप योजी मेडिकल काउंसलिंग टैप पर क्लिक करें फिर आल इंडिया कोटा काउंसलिंग टैप पर क्लिक करें फिर आपको round 1 रिजल्ट दिखेगा उस लिं नमबर डालें और सम्मिट करें आल इंडिया कोटा सीटों का काउंसलिंग सीडियूल कुछ इस तरह है च्वाइस फिलिंग एंस लॉकिंग राउंड टू और नया रेजिट्रेशन एक अगस्त से चार अगस्त तक होगा सामके पांच बज़े तक सीट आवंटन की प्रक्रि में रिपोर्टिंग और डेंटल कालेज 9 अगस्त से 16 अगस्त साम पांच बज़े तक होगा रेक्त सीटों का राज यकोटा में स्थांत्रन 16 अगस्त साम के पांच बज़े के बाद होगा इन मेडिकल और डेंटल कालेज जो में MBBS और BDS में 1st year session 4 अगस्त से शुरू होगा यवित अगस्त से 17 अगस्त साम फर सब्स्क्राइब यद भूडट अपोगा लूड़ एफ और च अब्टास अगस्त सब्स्क्राइब यद ओस्त से 17 अगस्त सर इस एकि यश्त बड़ी कि अगस्त स्ट सूरूथ लूड़े चे जो में पांच, इन एफ फन्यूवग जूड झाल झाल